हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल चैनल एस वीडियन व्लोग्स में और आप सभी को हमारी तरब से दिवाली की बहुत-बहुत उपकामना है अभी कुछ दिवाली का दिन है और कुछ दो-तिन भज रहे थे और मैंने यहाँ पर दिवाली की तैयार को पूरा डेकोरेट किया है और मैंने क्या-क्या तैयारिया की है तो बस बने रही है हमारे साथ और यहाँ पर आयूश मेरी मदद कर रहे है वही ये वीडियो निकाल रहे हमारे साथ वह भी लगे हुए है एकदम बस आज पूरा शूट करने वाले हैं वो कि अंफ्ञ है कि अंग्र भरफ ओग्रे देख सकते है है हाँ मैंने क्तितना भी काम और सब इसने किया है मैंने कुछ नहीं किया गाइज मैं अपको परने बताते रिए घुष होगया है न neighbor है Olay Osτε कट लेगा यार को साथ लिए काट लेगा तुछ लेगा अटाओ यहां से चूर रहो पागल हो क्या कागर्ज वागर्स एटाते गाइज यह देखें हम लोग के रंगोली अभी वह बन रही है मैंने बीच में बनाया स्वास्तिक ये पूरी रंगोली जब बन जाएगी तो आपको समझेगी और ये साइड में मैंने ऐसे बनाया है मैं रात को भी इसका पूरा लुक आपको दिखाऊंगे इसमें मेरी मदद कर रहे हैं डॉक्टर साहिब इनको मैंने मदद के लिए लगाय इतना अच्छा मैं कर दो कि कॉपी राइट् सकता है नहीं बात में बाद मिन और आप लाइव आपको लाइव आकर सुनाओंगे अभी नहीं गाऊंती कॉपी राइट आ सकता है अयूश आज आज आता है ना अगर मेरी आवाज वैसी रहूऌ है कि गायक जो है उसकी तरह और मैंने यहां घर के अंदर भी थोड़ी से रंगोली बना दी है और मैंने यह दिया का एक प्लेट रेडी कर दिया है और यह समय वगर भी रेडी कर दिया है और यह देखिए यह फाइनल डेकोरेशन है जो हम लोग बना रहे थे यहां पर और यहां पर आयूश है वो दिया म अब दोनों मिल करके तयारी में लगे हैं यहां पर और उसके बार गाइस मैं आपको दिखाती हूँ मैंने बालकनी भी डेकोरेट कर दिये मैंने बालकनी में यह थोटा सा बनाया हुआ है विक्या हमारी बालकनी बहुत जादी बड़ी नहीं है और यहां पर आप देख सकते हो यह है अद्विक का किला और मतलब गाइस कैसी लग ली हो मैं थाप कई हो मिलको थाप कई हो और यहां पर आयूश पूजा कर रहा है हमानी मंदीर थोड़ी सी थोटी है इसलिए सेट अप हमने नीचे किया है पूजा का यह है हमारे आज के पंडित जी नमस्कार पंडित जी के दोड़ है वेज़ कर दो तो हलो जाइज हैपी दिवाली जैकर कि अपी डेवाली छरू अपने बुग की पूजा करो जाजए करो मैं भी जाजए लिए मेना ओरेंग इस उल्ड यह गहाँ नो बारा जोट लगते है कि अद्विग आप गिर जाओगे अद्विग आप गिर जाओगे अब यहां अद्वी को भी पूजा करनी है अपना पापा को देख करके अपने बुग सो अगर अगी पुछ को बार? इसको बार? यलो वाले में लगा यलो वाले हाँ अब बना अब इसके ऐसे तच परो चार जगे ऐसे बिंदी पर हाँ तच परो डॉट पर यह वाले पर लगा दो अब अब खुद को लगा लो यहां पर ना लगा लो खुद को लगा लो किस को कलर करते है अदविग भंगवा जी को तिका कहां लगा है ऩाचा हूर हाट थो छोपी दिवाली भंगवा जी और तुमको वह जो ड्लिक चहिए था जो बात्य को बोलेते ना क्या चाहिए था बगवान जी को बोलो खड़े ओकर कि आइस क्लोज करके हाँ जोड़के बोलो बोलो बगवान जी मुझे कैमरा चाहिए दिला दो बगवान जी बोलो बगवान जी को कैमरा चाहिए मुझे दिला दो बगवान जी प्लीज बगवान जी देंगे आस दे देंगे शायद दे देंगे जैगनेश देवा मता जाकी पारवती पिता महाँ देवा जैगनेश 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 देवा मता जाकी पारवती पिता महाँ देवा तुम जैगनेश देवा जी पिता मनेश देवां देवा मत बीता महाँ तो गाईज हम लोगों की पूझा कंप्लीट हो गई है और अभी हम लोग दिया में तेल वगरे डाल चुके हैं और दिया लगा रहे हैं हर जगा सजाने वाले हैं तो यहाँ पर आयूश बाहर जो बालकनी में मैंने दिखाया था आप लोगों को रंगोली वहाँ पर दिया सब को लुभाती प्रयम के दीप हैं खुशियों की बाती मस्त की रोशनी सब को लुभाती वांगन ये लगता है फूजा की थाली वो कुल धाम की ये देखो दिवाली आई दिवाली देखो दिवाली आई दिवाली है गुलावी गुलावी मौसम धड़कन भी तो है रोशन हर दिल में जगमग होती है खुशियां पात लो हर पर हो हर जीवन उजवन और अभी हमनों सोसाइटी में नीचे आ गये हैं बंपटा के चलाने के लिए अद्विक के लिए आई उस्पेशली मैं मुझे तो बहुत डर लगता है बंपटाकों से पता में पता है अधा, पता में विचे हो विचे रहो विचे हो विचे हो विचे हो बंपब बंप जोखे लिए यह एपी दिवाली एपी दिवाली जला के फिर मम्मी को दिखाना वहीं से ना ममा वीडियो बना रही है यह एपी दिवाली आसे एसारे के सारे इसके लिए है पी दिवाली लूँआ चेको तुम क्यों नहीं गए तुम क्यों नहीं गए चीकू किसे डर लगता है कोई बात में मामा कर रहा है ना मामा आप क्लैपिंग करना हो के क्लैपिंग ये पकड़ा ये पकड़ा इधर देखो चीको इधर आइं देखना दिरे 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 आप कर दो बुखे बंप अठाके से बहुत अहलता है मैं इसे अदुए के लिए आई हूँ मुचे गांदर दोगा पुरेसे भी अई कि अ अच्छा नहीं आया फोटू खड़े हो कर लो खड़े हो कर लो फोटू आगे या थैंक्यू सो मज़ गाइज आप लोगों को मेरा ये व्लॉग कैसा लगा जरूर बताएगा